हेलो डियर एवरीवन, मैं सुनीता सिंह स्वागत करती हूं आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और अभी अपने क्लास में करेंगे class 12 chemistry chemical kinetics से इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स। यहाँ पे आपको 7 से 8 न्यूमेरिकल्स मैं बताऊंगी, सारे न्यूमेरिकल्स एक दूसरे से डिफरेंट होंगे, सारा फुल कॉन्सेप्ट फुल कैलकुलेशन के साथ सिखाऊंगी। कहने का मतलब ये है कि अगर आपने इस पूरी वीडियो को ढंग से वॉच कर लिया, बढ़िया से सीखा, तो आपको पूरा chemical kinetics का 100% न्यूमेरिकल्स बनाना आ जाएगा। कहीं भी आप न्यूमेरिकल्स में नहीं फंसेंगे chemical kinetics के, ये गारंटी मैं आपको देती हूँ। इसका सेटिस्फैक्शन करने का प्रूफ भी है मेरे पास कि आप चाहो तो यहाँ के बाद वीडियो को स्किप कर करके देख लो। देखने के बाद आपको लगे कि ये वीडियो आपके काम की है तब प्रॉपर तरीके से देख लेना। और वीडियो अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने ग्रुप में शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को, उसका भी रीजन है आपके पास, क्योंकि ऐसे ही न्यूमेरिकल्स के वीडियो जितने भी फिजिकल केमिस्ट्री से रिलेटेड टॉपिक हैं सारे आपको मैं प्रोवाइड करूंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, विथ बेल आइकन कीजिए, ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए और आप उसे देख पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास और देखेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। इससे पहले कि हम करें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कुछ कॉन्सेप्ट जरूरी है कि इस चैप्टर से जो रिलेटेड न्यूमेरिकल आप बनाओगे उस न्यूमेरिकल को बनाने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं जो आप दिमाग में रखोगे अपने, तो सारा न्यूमेरिकल आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास और देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हाँ देखिए, सम इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, मतलब ये फॉर्मूलाज अगर आपको पता नहीं होंगे तो मैं कुछ भी कर लूंगी तो आप न्यूमेरिकल नहीं बना पाएंगे। इसलिए ये फॉर्मूला अभी जो मैं आपको दिखाऊंगी इसको अपनी कॉपी पे लिख लेना। एकदम ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग इसको देखने के बाद अपनी कॉपी पे लिख के रखो। दिमाग में तो लिख ही लेना, बट कॉपी पे भी रख लेना, क्योंकि एग्जामिनेशन के टाइम क्या होता है, आप कॉपी में देखते हो तो आपको याद हो जाता है, ठीक है, रिवीजन के लिए। ओके, तो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज नंबर फर्स्ट है। मान लीजिए कोई गिवन रिएक्शन है जिसमें एक ए ए रिएक्टेंट है, ए और बी जो आप देख रहे हैं ये कोफिशिएंट है। जब बैलेंस फॉर्म में इक्वेशन लिखते हैं ना तो उसके आगे जो रहता है वो है, ठीक है। तो A A plus B B product दे रहा है आपको। अगर ये कोई रिएक्शन है तो रेट क्या होगा इसका, रेट प्रोपोर्शनल टू ये होगा, ये लॉ ऑफ मास एक्शन से आता है। अब यहाँ पे ज्यादा थ्योरी हम लोग नहीं देखेंगे, लॉ ऑफ मास एक्शन की तरफ से आता है ये, ठीक है। तो रेट इक्वल्स टू के, ये आपका हो गया, ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। के क्या है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, क्योंकि प्रोपोर्शनल को हटा के आया है, या इसे आप सिंपली रेट कांस्टेंट भी कह सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉर्मूला नंबर फर्स्ट एकदम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बिना इस फॉर्मूला के आप एक भी न्यूमेरिकल को हिलाएंगे भी नहीं, इसलिए ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नंबर फर्स्ट हो गया, और इसका प्रूफ भी मैं आपको दूंगी कि क्यों नीड था इसका, क्या जरूरत है इसका। चलिए यहाँ पे question number sorry point number two पे आ जाइए आप। देखिए अब क्या है कि पूरा chemical kinetics जो क्लास 12 के अंदर का है ना, वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन बेस्ड है, इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का लिखा है, integrated rate equation for first order reaction, इसको लिख लेना है। Where A is equal to initial concentration of reactant, जब यानी टाइम जीरो रहेगा, और ए माइनस एक्स जो है वो है कॉन्सेंट्रेशन आफ्टर टाइम टी, जिस टाइम पे दिया रहता है उस पर। इस और यहाँ पे आपको एक और बात बता दूं, मैंने फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन से जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल था Chemical Kinetics का, वो दो न्यूमेरिकल्स मैंने आपको पढ़ाया है और आपने ढेर सारा प्यार दिया है उस न्यूमेरिकल को, यानी बहुत अच्छे से वॉच किया है, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट डाले हैं आपने, जिसके कारण ये वीडियो बनाने का मेरा दिल किया है। तो उस वीडियो के लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, उस क्वेश्चन को मैंने यहाँ मेंशन नहीं करा है ताकि आपका समय बच जाए, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट है हाफ, इसी में फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के अंदर एक चीज और याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, हाफ लाइफ पीरियड भी होता है। Half life for first order reaction होता है T half equals to zero point six nine three by K, where K is rate constant. तो ये सारे फॉर्मूला को आपको ना याद करके रखना है, कॉपी पे लिख लीजिए ताकि इसका बहुत जरूरत होता है। ये न सिर्फ न्यूमेरिकल में बच्चों, आप जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं ना वहां पे भी इसका इस्तेमाल होता है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है आर्हेनियस इक्वेशन। आपके Chemical Kinetics के अंदर आर्हेनियस इक्वेशन भी पढ़ना है आपको। तो आर्हेनियस इक्वेशन से रिलेटेड ये फॉर्मूला है आपका। देखिए नंबर फर्स्ट फॉर्मूला एक ऐसा होता है K equals to A into E to the power minus E by R T, where A is frequency factor, E A activation energy, R gas constant, T temperature, ठीक है। अब सेकंड नंबर फॉर्मूला है आपका log K two by K one E A by two point three zero three R T. यहाँ आर टी नहीं होगा क्योंकि टी इसके अंदर चला गया है, इसको हटा दीजिए, ठीक है। तो one by T one minus one by T two, R T तब रहता है जब टेम्परेचर एक ही एक ही सिस्टम की बात की जाती है तब। यहाँ पे दो टी है इसलिए यहाँ से इसको टी को हटा देना था, ठीक है। तो ये आपका हो गया फॉर्मूला। तो यही मात्र तीन फॉर्मूला के ऊपर पूरा Chemical Kinetics का न्यूमेरिकल मैं आपको आपको सिखाऊंगी। तो यहाँ तक हो गया, बेसिक बातें आपको मैंने बता दी। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हम लोग पहले जो इजी क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद धीरे धीरे हम लोग अपने स्टैंडर्ड को हाई करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो सबसे इजी क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, a reaction is second order with respect to a reactant, how is the rate of reaction affected if the concentration of reactant is double और रिड्यूस टू हाफ। यानी कह रहा है कि कोई रिएक्शन है जो सेकेंड ऑर्डर है विथ रेस्पेक्ट टू, एक मिनट, सेकेंड ऑर्डर है with respect to any reactant, ठीक है, मान लीजिए ए है। How is the rate rate of reaction affected if the concentration of reactant is double. जिस रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है आपका, उसी का अगर डबल कर दिया जाए कॉन्सेंट्रेशन तो क्या इफेक्ट पड़ेगा रेट पर, और अगर हाफ कर दिया जाए उसके कॉन्सेंट्रेशन को तो क्या इफेक्ट पड़ेगा रेट पर, यही बताना है। क्वेश्चन समझ गए ना आप क्या है क्वेश्चन में। बस पहले तो जो है वो लिखना है कि सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है, तो हम लोग लिखेंगे रेट बराबर के कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर टू का पावर लगाएंगे। जैसे कि अभी मैंने आपको जस्ट देखिए मैंने इसको लिखा ही है आपको पूरी तरह से कॉन्सेप्ट देने के लिए। ये जो आपने लिखा ना, तो यहाँ पे दो रिएक्टेंट था तो दो लिखा गया, एक ही रिएक्टेंट की बात कर रहा है तो हम एक ही रिएक्टेंट पे काम करेंगे, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं इसे। तो देखिए यहाँ आप लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, Question, rate equals to K to the K A to the power, मान लीजिए ए रिएक्टेंट है, इक्वल्स टू एक पावर टू, क्योंकि सेकंड ऑर्डर है विथ रेस्पेक्ट टू रिएक्टेंट, तो सेकंड ऑर्डर डाल दिया आपने। यहाँ पे इसको फर्स्ट बना दीजिए। अब देखिए कंडीशन नंबर फर्स्ट पे काम करेंगे, क्या है, डबल कर रहा है। कंडीशन नंबर फर्स्ट क्या है, डबल कर रहा है। तो आपको सिर्फ क्या करना है, लिखना है when concentration, concentration is doubled then the new rate, then the new rate, new rate क्या हो जाएगा आपका, मान लीजिए कि ये रेट है तो इसमें आप ऐसे बोल सकते हैं कि इसको मान लीजिए आर डैश मान लीजिए, दूसरे वाले को ये आर है और ये आर डैश हो गया, तो के, अब देखिए कॉन्सेंट्रेशन को क्या करना है, डबल करना है। ए जब ए था इसको डबल कर देना है, तो इसको टू ए बना देंगे, ठीक है। अब आपका क्या हो गया, के ये कितना हो जाएगा, फोर ए टू। अब इस फोर को बाहर कर लीजिए, four K A to the power two, ये आर डैश। अब आप यहाँ ध्यान देंगे कि जब इसको इतने पार्ट को आप देखिए, इस पार्ट के जगह आप आर लिख सकते हैं, इसको अगर हम यहाँ पे आर मान लें, इस रेट को आर, तो आर इक्वल्स टू क्या है, K into concentration of A का पावर टू, तो इसका यहाँ पे क्या है, K concentration of A to the power two, तो इसके जगह हम क्या लिख सकते हैं, आर लिख सकते हैं, यहाँ आप लिख सकते हैं from equation first R equals to K A to the power two. ये आपने समझा, बस डायरेक्ट हम लोगों ने कर लिया, हम उतना लफड़ा नहीं करना है कि डिवाइड वाइड करके बताने वाला आर डैश। तो आप क्या बोल सकते हैं, दस, दस the rate of reaction, rate of reaction मैंने कहा है आपको, मैं एक एक चीज़ बताऊंगी आपको, जैसे एग्जामिनेशन में आपको बनाना होगा, इसलिए कुछ भी स्किप नहीं करूंगी, बिकम्स फोर टाइम्स, ठीक है, समझ गए आप। आपका क्या हो गया, रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो गया, फोर टाइम्स हो गया। न्यू रेट कितना हो गया, पहले का पुराने का चार गुना, ठीक है। इसी तरह से जस्ट आप सेकंड वाले के लिए करेंगे तो देखिए सारी बातें तो आपके सिमिलर रहेंगी, आप ऐसे पहला इक्वेशन तो सेम रहेगा, इसी इक्वेशन पे काम करना है, उसके लिए कोई लफड़ा नहीं। तो आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि when the concentration, when concentration, concentration is reduce to half, reduce to half, half हो रहा है तो आप इसको बस इतना ही करेंगे और लिखेंगे न्यू रेट, इसलिए new rate is equals to R dash मान लेंगे और के हाफ करना है आपको तो ए बाई टू हो जाएगा का पावर टू हो जाएगा। इतना तो आप समझ गए, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। अब आप क्या करेंगे, K A by four power two, अब क्या हो गया यहाँ पे देखिए वन बाई फोर बाहर आ जाएगा, के पावर टू, इतना बचा हो गया। अब यहाँ पे आर डैश है, आर डैश है, ठीक है। अब आप देखिए फिर से वही काम करेंगे, R dash equals to one by four तो रह जाएगा, इसके जगह आप क्या लिख सकते हैं, आर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, बार बार नहीं लिखेंगे आप, अपना इतना आप समझ सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। एग्जामिनेशन के अंदर जब कभी भी कुछ लिखा कीजिए कहीं से लाकर तो उसको साइड में लिखना चाहिए ताकि चेक करने वाले को ज़्यादा अपना दिमाग नहीं खपाना पड़े और वो आपको मार्क्स दे दे, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि न्यू रेट क्या हो गया, ये आपका वन फोर्थ हो गया। वहाँ पे दो गुना से दो गुना करने से क्या हो गया था, चार गुना हो गया था, जबकि यहाँ आपने रिड्यूस कर दिया है, वन फोर्थ कर दिया है, तो वन फोर्थ बाहर आ गया, ये रह गया आपका, तो आपका क्या हो गया यहाँ पे वन फोर्थ हो गया, ठीक है। समझ में आ रही है बात। तो इसी चीज को आप लिख सकते हैं, दस दस rate of reaction, rate of reaction reduce to one fourth. Clear हुआ आपको? तो यहाँ पे मेरा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट हुआ। I hope कि ऐसे क्वेश्चन अब आपसे गलती नहीं होगा। जहां भी तीन गुना दे दे, चार गुना दे देना, पांच गुना दे दे, आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, क्या देखिए, पढ़िए और समझिए। A reaction is first order in A and second order in B. यहाँ पे रिएक्टांट आपका क्लियर कर दिया है कि ए और बी है, ठीक है, यानी दो रिएक्टांट है। फिर नंबर फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि write the differential rate equation. पहले तो आपको डिफरेंशियल रेट इक्वेशन लिखने के लिए कहा। दूसरा कहता है how is the rate affected on increasing the concentration of B three times. जब आप रेट ऑफ रिएक्शन लिखेंगे तो थ्री टाइम्स बी को करेंगे तो क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पे मेंशन करने का रीजन ये है कि मैंने वहां पे जो बताया सिर्फ एक था, अब दो वाला बता देती हूँ तो इससे क्या फायदा होगा कि दो से ज्यादा वाला आपको आएगा नहीं, ठीक है, तो दोनों ही हो जाएगा आपका। और उसके नंबर थर्ड क्वेश्चन क्या कहता है, how is the rate affected when the concentration of both A and B are doubled. ठीक है, समझ गए क्वेश्चन। तो वन बाई वन बनाते हैं फिर क्वेश्चन को देखते चले जाएंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप रेट लिखेंगे, आप क्या करेंगे, रेट इक्वेशन लिखेंगे। तो देखिए कोई मेहनत नहीं है, अभी जैसे मैंने आपको पीछे बताया कि रेट वहां पे क्या कह रहा था कि सेकेंड ऑर्डर रिएक्टांट के था, तो रिएक्टांट वहां फिक्स नहीं था, ए बी सी कुछ भी आप मान सकते थे और एक ही रिएक्टांट की बात कर रहा था, इसलिए वहां ऐसा हो गया। आप यहाँ पे कर सकते हैं क्या कि लिख सकते हैं कैसे, rate rate is equals to, या प्रोपोर्शनल लिखे पहले, proportional to concentration of A और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी। अब देखिए First order in A है, फर्स्ट ऑर्डर है आपका किससे, ए का, तो वन लिखेंगे, और second order with respect to B है तो इस पे बी लिखेंगे। तो ये आपका पहला डन हो गया, ये आपका फर्स्ट हो गया, ठीक है, फर्स्ट आंसर हो गया। आपने जैसे ही ये लिखा, अब आप क्या करेंगे, इसको अभी यहाँ पे ऐसे और कर लीजिए थोड़ा सा, ये के बराबर करना होता है तभी ये कंप्लीट होता है, क्योंकि ये, ये इक्वेशन तो हुआ नहीं जब तक इक्वल्स टू नहीं लगेगा तो। तो ये अब आपका कंप्लीट हुआ। तो ये आप इसको ऐसे कर लीजिए, इसको फर्स्ट आंसर आपका ये हुआ, ठीक है। तो ये आपने बना लिया, इसको अब आप रख लेंगे और सेकंड नंबर पे इसी से काम करना है आपको, पहले ये लिखने के बाद ही सेकंड बनेगा। तो सेकंड नंबर पे अब आप आ जाइए, सेकंड नंबर पे चलते हैं। क्या कह रहा है हमसे कि भैया पहले ये था तो इसको मान लो फर्स्ट, ठीक है, और बाद में क्या करना है कि rate affected on increasing the concentration of B three times. तो पहले तो ये रेट है आपका, अब आप क्या करेंगे, रेट मान लो पहले वाला लिख लेते हैं एक बार, रेट बराबर K A to the power one B to the power two है, ठीक है। जब आप इसको क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे थ्री टाइम्स, ठीक है। तो व्हेन लिखेंगे, when the concentration, concentration of B is tripled, है ना, थ्री टाइम्स कह रहा है करने के लिए। तो आर डैश लिखेंगे, के लिखेंगे, ए के पावर वन लिखेंगे, बी पे आप थ्री बी का स्क्वायर करेंगे, यानी ये, ठीक है। अब क्या हो गया, के ये यहाँ पे ही आप देख लो थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, तो इसको बाहर करके ले आओ नाइन, और ये क्या बच गया आपके पास ए, चूंकि नाइन बाहर आ गया तो बी पे पावर टू बचेगा। अब आप यहाँ पे बहुत सारे बच्चे यहाँ पे फंसते होंगे कि भैया यहाँ पे तो नाइन मैम आपने निकाल लिया तो बी का स्क्वायर तो रह ही जाएगा ना। ये देखिए थ्री बी का स्क्वायर मतलब क्या हो गया, थ्री बी को थ्री बी से गुना किया तो थ्री थ्री जा तो नाइन हो गया, तो न्यूमेरिकल वैल्यू बाहर आ गया। अब बी का बी से तो बी स्क्वायर रह ही जाएगा ना अंदर में। अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं, बहुत सारे बच्चों को होता है कि जब स्क्वायर किया मैम तो नाइन निकाल लिया तो फिर बी स्क्वायर कैसे बच गया, ऐसे बच गया। बी स्क्वायर मतलब दोनों को दो बार गुना करना, तो तीन तीन नौ हो गया और बी का स्क्वायर तो रह ही जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया आपको। तो यहाँ पे ये हो गया आर डैश। अब आप देखें फिर से जैसे बैक में किया था जस्ट वही चीज आप यहाँ पे करें। नाइन है, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट जब आप देखेंगे तो इस पार्ट को देखेंगे तो ये किसके बराबर है, आर के बराबर है, आर के बराबर है ना, तो यहाँ पे आप ऐसे कर दीजिए, आर कर दीजिए। तो आप क्या लिखेंगे, न्यू रेट क्या हो गया, नाइन टाइम्स हो गया, ठीक है। जो पीछे मैंने जैसे लिखा था वही मैं यहाँ पे लिख दूंगी, तो लिख देती हूँ मैं, क्या हो गया, रेट बिकम्स नाइन टाइम्स। तो ये हमारा सेकंड बन गया। अब हम लोग थर्ड पे आ जाइए। थर्ड में क्या कह रहा है देखिए, rate of concentration both A and B are double. अब बोथ ए एंड बी का कॉन्सेंट्रेशन आपको डबल करना है, आप खुद भी बना सकते हैं, बहुत आसान लग रहा होगा आपको बनाने के लिए, कोई परेशानी नहीं लग रही होगी। तो आर तो आपको पता है ये है पहले वाला इनिशियली जब था, लेकिन जब आप क्या करेंगे, when the concentration, when the concentration Concentration of A and B, B आप यहाँ लिखें concentration of both A and B are doubled, ठीक है। तो आर डैश बराबर क्या हो जाएगा, के, देखिए टू ए के पावर वन है, ठीक है, बी के टू बी हो जाएगा, पावर टू है, यही ना है, पावर जो है वही रहेगा, लेकिन जैसे जैसे कहा हमने वैसे वैसे उसको कर दिया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, के टू ए है तो वो जस के तस रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, दो दो चार हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, फोर बी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए इस टू को बाहर निकाल लेना है क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन में ए और बी को ही रहने देंगे, तो ये टू जब बाहर आएगा तो फोर और टू, देखिए फोर इंटू टू हो जाएगा, और बचा क्या, K A to the power one और बी टू दी पावर टू, बचा इतना, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इसको कर दीजिए फोर टू जा एट, K A to the power one B to the power two. अब आप फिर उसी चीज को करेंगे, दोहराएंगे और देखेंगे कि ये क्या है, ये हमारा आर के बराबर है, पहले के बराबर है, तो आप यहाँ पे एट इंटू आर लिख सकते हैं, आर डैश बराबर, तो ये आपका क्या हो गया, आपका रेट, रेट बिकम्स एट टाइम, कितना हो गया, eight time, rate becomes eight time. तो अब आपने समझ लिया, अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको कहीं भी, किसी भी तरह से दे, कैसे भी दे। आ, यहाँ पे अगर कह देता कि ए का यहाँ पे दो गुना कहा, यहाँ पे हाफ कह देगा आपको, तो आप क्या करना, ए को टू बाय ए बाई टू कर देना, बी को दो गुना कर देना, जो कट छट के बचेगा वो रेट हो जाएगा। मतलब अब आप कॉन्सेप्ट से सीख चुके हैं कि कैसे बनाना होगा। यहाँ पे क्या हो गया, रेट बिकम्स एट टाइम्स, मतलब आपको देख लेना है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हो गया। I hope कि यहाँ तक बनाते हैं question number three. Question number three है हमारा, the following result have been obtained during the kinetics studies of the reaction two A plus B give C plus D. तो यहाँ पे काइनेटिक स्टडी किया गया इस रिएक्शन का और इसमें कुछ वैल्यूज बताए गए हैं जो यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो देखिए आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ये एक्सपेरिमेंट फर्स्ट का आंकड़ा है, ये एक्सपेरिमेंट सेकंड का है, ये एक्सपेरिमेंट थर्ड का है और ये एक्सपेरिमेंट फोर का डेटा दे रखा है। यहाँ पे सिर्फ समझने का ये चीज है, देखिए ये कॉन्सेंट्रेशन, ये जो आप देखते हैं concentration of A in mole per litre, ठीक है, मोल पर लीटर यानी कि मोलारिटी की बात हो रही है यहाँ पे, मोल पर लीटर, यानी इसको कभी-कभी कहीं-कहीं पे किसी-किसी क्वेश्चन में मोलारिटी भी लिख के देता है, कैपिटल एम भी लिख के देता है, तो घबराइएगा नहीं, ये जो चीज है वो यही है। मोल पर लीटर किसको बोलते हैं, मोलारिटी को बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज हो गया। उसके बाद दूसरी बात क्या है, ये तो सारा कॉन्सेंट्रेशन ए और बी का है। यहाँ पे form initial rate of formation of D In mole per litre per minute. यहाँ पे rate of formation of D दे रखा है, तो रेट लॉ में क्या होता है कि रेट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ अगर मोर देन वन प्रोडक्ट है तो किसी एक पर भी आप कंपेयर करते हैं, बात एक ही होता है, दोनों पे जरूरी नहीं होता है कंपेयर करना। तो किसी एक का यहाँ वैल्यू दे रखा है यानी डी का दे रखा है, हम इसी से बनाएंगे, ठीक है। तो क्या हम कैलकुलेट क्या करना है, सो देखिए determine the rate law and rate constant for the reaction, यानी पहले रेट लॉ बताना है आपको, फिर रेट कांस्टेंट बनाना है। तो इससे पहले जो क्वेश्चंस आपने किया उसमें रेट लॉ आपने लिखा है ना, तो जस्ट वही रेट लॉ यहाँ लिखेंगे, लेकिन उसका जो कोफिशिएंट होगा वो हमें पता नहीं है। तो देखिए अभी इस एक्सपेरिमेंट के आधार पे आप कैसे लिखेंगे रेट लॉ, सो समझिएगा। देखिए एक्सपेरिमेंट आपके सामने है, अब आपको रेट लॉ लिखना है। तो सबसे पहले क्या कीजिए, आपको लिखना है रेट लॉ। तो देखिए इस तरीके से लिखेंगे, let rate law in terms of rate of formation of D, D T D D by D T, change in concentration यानी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डी यानी कि फॉर्मेशन ऑफ डी यहाँ पे बोला जा रहा है इसलिए क्योंकि प्रोडक्ट है ये, इसलिए फॉर्मेशन ऑफ डी, ठीक है। उसके बाद के concentration of A, concentration of B, इसके ऊपर स्टोइकोमेट्रिक, स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट के लिए आप क्या करेंगे, ए और बी लिखें, एक्स वाई लिखें, कुछ भी लिखें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। सिर्फ यही है कि ये एक्सपेरिमेंटली पता किया जाता है। किसी किसी ऐसे इक्वेशन में हो जाता है समटाइम कि जो आपने बैलेंस्ड फॉर्म में इक्वेशन में लिखा है वही उसके पावर चढ़ जाता है, हमेशा ऐसा नहीं होता है। ये थ्योरी सेक्शन में आपने chemical kinetics में पढ़ा होगा कि ये पावर जो होता है एक्सपेरिमेंटली पता किया जाता है, ये फिक्स नहीं होता है। समटाइम आपके बैलेंस इक्वेशन का हो सकता है, समटाइम नहीं भी होता है। तो यही यहाँ पे है। इसको आप क्या करेंगे, इसको मान लेंगे इक्वेशन ए मान लीजिए, ठीक है, है ना। अब आइए एक्सपेरिमेंट वाले पार्ट पे आते हैं। तो रेट ऑफ फॉर्मेशन से हमने रेट लॉ लिख लिया, इसको घेराबंदी भी कर दीजिए क्योंकि इसका काम आपको होगा, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग हम सबको लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका। तो अकॉर्डिंग टू एक्सपेरिमेंट फर्स्ट आपका कितना हो जाएगा, फॉर्मेशन कितना है, six point zero into ten to the power minus three. यहाँ पे यूनिट दे रखा है, बार बार यूनिट नहीं लिखेंगे हम लोग, इस तरह से ऐसे किया कि कॉन्सेंट्रेशन फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में ए का 0.1 है, 0.1, बी का 0.1, ये जो बिग ब्रैकेट देखते हैं वो कॉन्सेंट्रेशन को शो करता है, इसको आप फर्स्ट बना लीजिए। उसी तरह से एक्सपेरिमेंट सेकंड आपसे क्या कह रहा है कि रेट ऑफ फॉर्मेशन है 7.2 into ten to the power minus three, के कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए देखते जाइए 0.3 A, concentration of B 0.2 B, ये हो गया हमारा सेकंड, ठीक है। जब तक हम लोग सारा एक्सपेरिमेंट लिख नहीं लेते हैं इस क्वेश्चन पेपर को हटाया नहीं जा सकता है। थर्ड नंबर पे आ जाइए, फॉर्मेशन ऑफ डी है two point eight eight into ten to the power minus one K zero point three A zero point four B, ये हमारा थर्ड। और फोर्थ नंबर हमारा हो गया फॉर्मेशन कितना है two point four zero into ten to the power minus two K zero point four A zero point ये फोर है जीरो पॉइंट वन बी, ये हमारा फोर हो गया। अब इस क्वेश्चन पेपर का काम हो गया है, अब इसको हम लोग हटा लेते हैं अभी तत्काल, ठीक है। अब आप देखिए इसमें ये चार इक्वेशन है, इसको बनाने का दो तरीका, एक तरीका जो अभी आप बता रही हूँ मैं आपको, ये इजीली भी आप पता लगा सकते हैं। इजी इजीली कैसे बनाएंगे बाय ट्रिक, मतलब आप अपने ऐसे ही बना लेना ट्रिकली। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी कभी कभी ऐसा कुछ आ जाता है तो वहां पे वो काम करेगा, ठीक है। बाद आप क्या करेंगे इसमें देखिए बहुत ईजी है बनाना, एकदम आसानी से बन जाएगा। देखिए जिसमें जो सिमिलर है उसको पहचान कीजिए। जैसे देखिए इक्वेशन फर्स्ट, ये सेकंड और थर्ड में ए वाला सेम है और इक्वेशन फर्स्ट और फोर में बी वाला सेम है, तो हम लोग क्या करते हैं इक्वेशन फोर को डिवाइड कर देते हैं इक्वेशन फर्स्ट से, तो हमारा बी बी कैंसिल हो जाएगा, तो ए वाला टर्म मेरा आ जाएगा, ठीक है। तो करेंगे dividing dividing equation four by first, ठीक है। आप जो पाएंगे वो लिख दीजिए बी गेट, ठीक है। तो डिवाइड कीजिए, फोर इक्वेशन आपका कितना है टू पॉइंट एल एच एस को एल एच एस से डिवाइड करेंगे काइंडली, और आर एच एस को आर एच एस से, ठीक है। तो फोर्थ का ये हो गया, फर्स्ट से डिवाइड करना है तो six point zero into ten to the power minus three equals to K, मतलब लिखिए जो है टर्म दिया हुआ दे रखा है उसको लिखते जाइए और डिवाइड करके आंसर आपका आ जाएगा। देखिए इसका कितना है zero point one A zero point one B, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे के से के को काट दीजिए, बी वाला टर्म सेम है तो बी से बी को काट दीजिए, ये बच गया आपका। यहाँ पे भी आप डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो डिवाइड कीजिए, ये आपका कितना आ जाएगा, डिसमिल हटा दीजिए सबसे अच्छी बात है। और डिसमिल जैसे ही आप हटाएंगे तो यहाँ चूंकि दो है तो यहाँ एक जीरो आप पुट भी करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ना है, क्योंकि ये जीरो को ये जीरो काट ही देगा। इसलिए कहा जाता है कि डिसमिल के बाद अगर जीरो है तो उससे कोई डिफरेंस नहीं पड़ता है। खैर आपको बता दिया बेसिकली सब कुछ। देखिए सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर हो गया आपका। अब आप यहाँ पे फोर आ गया आपका और into ten to the power minus two, नीचे वाले को ध्यान से देखिए यहाँ पे ये जीरो अभी बचा हुआ है तो ten to the power minus three plus one, ठीक है। और यहाँ हो गया zero point four by zero point one power A, ये दूसरे को हटा देगा एक दूसरे को क्योंकि सेम नंबर पे है डिसमिल इसलिए। और यहाँ आपका आ गया four into ten to the power minus two, और ये जब सॉल्व करेंगे आप तो माइनस टू ही आएगा, दोनों को कैंसिल कर देगा, तो यहाँ हो गया zero point four sorry sorry four सीधा फोर के पावर ए, ठीक है।
इतना हो गया आपका। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे बचा four equals to four A, तो यहाँ पे कुछ नहीं है, इसका मतलब इसके ऊपर वन है, तो फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, इसलिए ए बराबर आ गया आपका वन। तो ये आपका एक काम हो गया, ए पता कर लिया आपने। अब बी के लिए वही करना है आपको, डिवाइडिंग करना है, डिवाइडिंग जिसमें ए सेम है उसको ले लीजिए, बी पता चल जाएगा, जिसमें बी सेम था उसके उससे हमने ए पता कर लिया। तो dividing equation third third by second we get, ठीक है। थर्ड को सेकंड से डिवाइड कर दीजिए, तो थर्ड मेरा है two point eight eight into ten to the power minus one divided by seven point two into ten to the power minus three equals to इधर आएगा आपका K zero point three A zero point four B divided by किससे, K zero point three A zero point four B. Clear. तो ये दोनों सेम है, काट दीजिए इसको। अब जो बचा है वो है, और उसके बाद यहाँ देखिएगा आप क्या करना है हमें, अरे दोनों सेम कैसे हो गया, देखिए यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ लिख दिया है, यहाँ पे तो ठीक है फोर था, नीचे वाले में टू है यहाँ, ठीक है ना, टू है ये, ठीक है। देखिए सेकंड नंबर में यहाँ टू था, ध्यान देना होता है, ठीक है। मुझे लगा कि काटते वक्त ये दोनों तो सब तो सेम हो गया, सब कट जाएगा तो फिर क्या बचेगा, तो यहाँ पे देखिए ऐसे हो गया, चेक करना चाहिए। तो ये हो गया हमारा। उसके बाद इसको काटिए, इसको हटाइए, इसको हटाइए, तो यहाँ एक जीरो पुट करेंगे आप, क्योंकि दो अंक है इसके डिसमिल के बाद। अब इसको काटेंगे आप तो देखिए ये जो है ना, ये सात से पूरा पूरा चार बार में कट जाएगा, चार फोर टू जा एट और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। तो ये जीरो के कारण ये कितना देखिए four into ten to the power minus one, देखिए इसमें ठीक है, देखिए यहाँ पे इसको चेंज कीजिए थोड़ा सा, यहाँ माइनस टू है, देखिए यहाँ था माइनस टू, गलती से वहाँ माइनस थ्री हो गया था, माइनस टू है, ठीक है। तो यहाँ माइनस टू कर दीजिए, तो यहाँ भी आपको चेंज मिलेगा, यहाँ पे माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू। चलिए इतना हो गया। उसके बाद नीचे आपका ten to the power minus two, और ये वाला जो जीरो देख रहे हैं उसके कारण इस पर प्लस वन हो जाएगा, हो गया आपका कितना zero point four divided by zero point two B, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देगा पूरा पूरा, क्योंकि दो में से एक जाएगा तो माइनस एक बचेगा, तो हो गया बराबर। और यहाँ ये दोनों इसको हटा देगा, टू टू जा फोर हो जाएगा, ठीक है। तो four to the power B इधर हो गया। अब आप इसको एक्सपोनेंट के हिसाब से सॉल्व करेंगे, two to the power two लिख सकते हैं इसे, और इसे two to the power B, तो टू से टू कैंसिल, इसलिए बी बराबर टू, तो ये हमारा आ गया। इसलिए rate law, rate law From equation A, equation A हमने जिसे माना था वहाँ क्या था, d by D T equals to K A to the power क्या था हमारा ए और B to the power B. तो बस आपको क्या करना है, K A to the power one लिख देना है, क्योंकि ए का पावर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हो गया ए और बी का पावर हो गया टू, तो बी का पावर टू, यानी कि ये जो रिएक्शन हुआ, ये जो रेट हुआ आपका है ना, वो फर्स्ट ऑर्डर हुआ विथ रेस्पेक्ट टू ए और सेकेंड ऑर्डर हो गया विथ रेस्पेक्ट टू बी। तो ये आपने क्वेश्चन का एक पार्ट कंप्लीट कर दिया, फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर दिया जो रेट लॉ मांगा था। अब इसी रेट लॉ में क्या, देखिए यहाँ से रेट लॉ पता चल गया आपको। अब आप किसी भी इक्वेशन में क्या करेंगे, सारे इक्वेशन यहाँ जो भी इक्वेशन दे रखा है सब में आप क्या होगा, ए के जगह वन, बी के जगह पे टू, ए के जगह वन, बी के जगह टू, ऐसे लिखते चले जाएंगे। तो किसी एक इक्वेशन में आप जब ए के जगह पे वन और बी के जगह टू लिख देंगे तो के का वैल्यू आप पता कर लेंगे, जो कि रेट कांस्टेंट होगा, वही पता करना है आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पर से हम लोग इक्वेशन फर्स्ट जो बनाया था हमने उसको लिख लेंगे यहाँ से देख के ही, six point zero into ten to the power minus three. अब यहाँ आप यूनिट भी लिखें क्योंकि इसका यूज है, मैं आपको बताऊंगी कुछ, इसलिए देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, मोल पर लीटर पर मिनट लिखेंगे। और इसके बाद के है आपका, चूंकि यहाँ पे अब जगह नहीं है तो हम लोग डायरेक्ट क्या करते हैं, zero point one power one, zero point one का पावर टू कर देते हैं। अब आप देखिए six point zero into ten to the power minus three mole per litre per minute, छोटा छोटा लिखेंगे ताकि आ जाए, ठीक है। अब के का वैल्यू तो पता ही करना है अपने को। अब देखिए यहाँ पे जीरो पॉइंट वन पावर वन है, इसलिए ये रह गया मोल पर पर लीटर, लेकिन जीरो पॉइंट यहाँ जो जीरो पॉइंट वन के पावर टू है ना, जीरो पॉइंट वन का पावर टू है, तो देखिए इसका पावर टू है यानी इसका जो यूनिट होगा उसका भी दो गुना हो जाएगा, यानी मोल पर लीटर पर भी दो हो जाएगा। बात आ रही समझ में आपके? इतना करना है आपको, इस इस तरह से कर लेंगे। पावर दो चढ़ा दिया आपने। अब आप क्या कीजिए, इसलिए के बराबर के बराबर क्या हो जाएगा, इसके डिवाइडेड बाई ये, तो आप करेंगे six point zero into ten to the power minus three mole per litre per minute divided by कितना, zero point one mole per litre, zero point one टू मोल, देखिए अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, मोल पर लीटर, चलिए अभी इसको ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, मोल पर लीटर से एक मोल पर लीटर पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इतना बेसिकली आपको जल्दी नहीं समझाया जाता है, समझिए इसको कैसे यूनिट आ गया। लास्ट में मैं यूनिट लिख के भी काम चला सकती हूँ, बट चलिए सीखिए इसको, ठीक है। इतना हो गया आपने। अब आपको इसको सॉल्व करना है। जब आप सॉल्व करेंगे ना तो six point zero ten to the power minus three, इन दोनों को जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका value ten to the power minus three ही आएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका वैल्यू देखिए कैसा देगा, पॉइंट जीरो जीरो वन देगा। जब इसको हटाइएगा तो कितना हो जाएगा, वन पावर ऐसा हो जाएगा। तो इस चीज को जैसे वन के बटे एक हजार लिखा हो तो इसको आप लिख सकते हैं कि नहीं, ten to the power minus three. तो वही यहाँ पे डायरेक्ट मैंने लिख दिया है इसको, इन दोनों को करके ten to the power minus three, तो ये ये एक दूसरे को कैंसिल कर देगा। ऊपर बचा हुआ है आपका कितना पर मिनट, नीचे आपका कितना बचा हुआ है मोल पर लीटर का स्क्वायर। अब मैंने आपसे कहा कि आप चाहें तो आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं, सीधा सीधा ऐसे लिख देंगे आप सिक्स पॉइंट जीरो मोल पर लीटर का पर स्क्वायर और पर मिनट। मतलब क्या किया मैंने, इसे इसे ऊपर लेकर चले आए, इसको ऊपर लेके आए तो इसका स्क्वायर पावर जो था वो पर स्क्वायर में कंप्लीट कन्वर्ट हो गया। अब आपको कहीं कहीं बुक में आंसर मिल जाएगा इस टाइप का। इस मोल पर लीटर को लोग मोलारिटी लिख देते हैं और माइनस टू चढ़ा देते हैं, मिनट पर चढ़ा देते हैं ऐसे। तो आप चाहें ऐसे छोड़ दें, मतलब इसको मल्टी ये चीज को आप कर दें मोल पर, ये मोल पर स्क्वायर, मोल इस लीटर पर स्क्वायर और इस तरीके से पर मिनट। हालांकि अच्छा है कि इसको आप समझ लें कि ये मोल पर लीटर यानी मोलारिटी ही है, तो molarity per per second square, sorry molarity per second per square और पर मिनट, ठीक है। तो यहाँ पे आपका के का वैल्यू निकल गया, ठीक है। तो ये हमने कंप्लीट किया एक क्वेश्चन इस तरीके से। तो ये हमारा क्या निकल गया, के का रेट कांस्टेंट आपका, आप किसी में भी वैल्यू पुट करेंगे ना तो यही चीज आपको देगा, किसी भी इक्वेशन में रखिए, फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, किसी में। तो ये आपका कंप्लीट हुआ। अब बारी आती है ये बात जानने की कि मैम आपने कहा था ट्रिक से भी बताएंगे, तो ट्रिक देख लीजिए यहाँ पे क्या है। आप इजीली भी बना सकते हैं लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। जैसे देखिए इसको कंपेयर कीजिए, फर्स्ट और सेकंड को कंपेयर करेंगे जब आप, तो देखेंगे कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए आपका क्या है, कांस्टेंट है। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए कांस्टेंट है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी दो गुना हो गया, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी कितना हो गया, दो गुना हो गया। तो जैसे ही कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी दो गुना हुआ तो रेट ऑफ कांस्टेंट कितना हो गया आपका, चार गुना हो गया। देखिए यहाँ पे सात चौक अट्ठाईस हुआ था ना अभी, सेवन से चार दूनी आठ, सात चौक सात चौक अट्ठाईस। तो जैसे केक, जैसे rate of formation of D four times हो गया, जबकि यहाँ पे ये टू टाइम्स हुआ है। इसका मतलब है कि इस, इसका जो ऑर्डर होगा वो आपका कैसा होगा, सेकंड ऑर्डर होगा, तभी तो इसके इसका दो गुना को टू का पावर चढ़ाओगे तो दो दूनी चार हो जाएगा, तो रेट ऑफ फॉर्मेशन कितना हो जाएगा आपका, चार गुना हो जाएगा। जो अभी फर्स्ट, फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन आपने बनाया था ना, उसी टाइप का चीज है। इसको देख के समझना है कि ये चा-, ये दो गुना हुआ और ये चार गुना हो गया, यानी कि यहाँ ये जो पावर होगा इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इसके बी के कंपैरिजन में क्या होगा, टू होगा, दो गुना होगा। उसी तरह से आप जब कंपेयर करेंगे फर्स्ट और फोर को, फर्स्ट एंड फोर को, तो आप देखेंगे कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी सेम है, यहाँ पे इन दोनों को हटा दिया। अब आप देखेंगे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए चार गुना हो गया, यहाँ से यहाँ चार गुना हो गया, फर्स्ट में एक था यहाँ पे चार हो गया। और फॉर्मेशन का क्या फर्क पड़ रहा है यहाँ पे, ये भी आपका जस्ट चार गुना हो गया, जस्ट चार गुना हो गया, यानी ये फोर टाइम्स हुआ तो यहाँ फॉर्मेशन भी फोर टाइम्स हुआ, ऐसा नहीं हुआ कि एट टाइम्स हो गया या टू टाइम्स हो गया, तो फोर ही टाइम्स हुआ। इट मीन्स कि रेट ऑफ फॉर्मेशन जो ये वाला जो है ए जो है उसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसा रहा होगा, वन ही रहा होगा, वन ही रहा होगा, तभी तो ये भी चार गुना, तो ये भी चार गुना, कोई इधर उधर का बात नहीं हुआ। तो ये हुआ ट्रिक, समझ में आई बात। और ये हुआ जो पीछे बताया तरीका। तो इस तरह से ये क्वेश्चन बहुत लंबा टाइम लिया, लेकिन इसके बाद अब कोई क्वेश्चन आपको भारी नहीं लगेगा। मैंने एक एक चीज आपको बताने के अब बनाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो उसी से मिलता जुलता है, लेकिन थोड़ा सा चेंज है, देखेंगे इसको। The reaction between A and B is first order with respect to A and zero order with respect to B. आपको कितना आसान हो गया, मतलब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन दे दिया है आपको। तो fill in the blanks in the following table, इस टेबल में आपको जहां जहां फिल मिल रहा है उसको आपको क्या मतलब इसको भरना है, ब्लैंक्स मिल रहा है उसको फिल करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली बात उस क्वेश्चन में क्या था, सारा सारा आंकड़ा दिया था हमें, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालना था। यहाँ क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पहले से दे रखा है। अब हमें क्या करना है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए इस जगह क्या होगा वो बताना है। यहाँ पे रेट ऑफ इनिशियल रेट क्या होगा, फॉर्मेशन रेट ऑफ फॉर्मेशन क्या होगा प्रोडक्ट का वो बताना है हमें यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे फिर से कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए बताना है। बी के साथ दोस्ती था, बी का एक भी नहीं गायब किया, सबको रहने दिया, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए ए का ही हमें पता करना है, दोनों जगह पे दोनों का पता कर लेंगे। तो पहला काम क्या करेंगे हम लोग, रेट लॉ लिखेंगे, ठीक है। तो रेट लॉ पहले लिखते हैं। तो सबसे पहला काम कीजिए आप लोग, यहाँ पे मैंने लिख दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाऊंगी मैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे क्या है हम लोगों का कि लिखिए रेट लॉ बराबर क्या हो जाएगा, के ए और बी और पावर आपको इसके ऊपर जीरो और ए के रेस्पेक्ट में क्या था, फर्स्ट ऑर्डर था, तो यहाँ पे हो गया फर्स्ट, ठीक है। ये आपने कर लिया। अब आप, आप एक, हर एक एक्सपेरिमेंट पे चलेंगे, ठीक है। देखिए ये हमारा हो गया एक जनरल रेट, रेट लॉ के हिसाब से, ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन। अब आप क्या करेंगे, अब इन दोनों को कंपेयर कीजिए, फर्स्ट और सेकंड को। तो लिखेंगे फ्रॉम Experiment experiment first and second आप रेट लॉ लिखेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए आर बराबर होता है, जैसे आर बराबर इतना हो रहा है और आर का चूंकि वैल्यू यहाँ दे रखा है तो हम लोग आर बार बार नहीं लिखेंगे, वैल्यू ही लिखेंगे। फर्स्ट के हिसाब से कितना हो जाएगा हमारा 2.0 point zero into ten to the power minus two बराबर के, ए का concentration zero point one power one, B का concentration zero point one power zero, ठीक है। इसको मान लीजिए सेकंड इक्वेशन, जब इसको फर्स्ट मान लिया है तो इसको सेकंड मान लीजिए, ठीक है। ये फर्स्ट है और ये सेकंड हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट सेकंड के हिसाब से देखिए रेट तो फॉर्मेशन तो पता ही है zero point four ten to the power minus two हो गया, ये के हो गया, और यहाँ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए आपका कितना हो जाएगा नहीं पता है आपको तो इसको मान लीजिए एक्स है, और यहाँ पे concentration of B zero point two zero, ये हमारा थर्ड हो गया। अब आप क्या कीजिए, डिवाइड कर दीजिए थर्ड को, डिवाइडिंग थर्ड बाई सेकेंड, ठीक है। थर्ड को सेकंड से डिवाइड कीजिए, थर्ड को सेकंड से डिवाइड कीजिए तो थर्ड हमारा ये है four point zero into ten to the power minus two divided by two point zero into ten to the power minus two equals to K x to the power one zero point two A zero. अब यहाँ पे ये के zero point one one zero point one zero, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अब आप देखिए यहाँ पे जिसके भी, तो यहाँ पे आप इसको कट करेंगे तो ये कट हो गया, ये हट गया, दो दूनी चार हो गया, तो यहाँ पे आपका कितना होगा टोटल टू। इसमें देखिए के से के को काट दीजिए और ये और ये देखिए कटेगा नहीं, लेकिन ये ध्यान दीजिए कि किसी के ऊपर पावर जीरो होता है तो वो वैल्यू कितना हो जाता है, वन के बराबर हो जाता है। तो यहाँ आप कैसे लिखेंगे, देखिए x डिवाइडेड बाई कितना बचा आपके पास जीरो पॉइंट वन, क्योंकि वन वन है उसको लिखे ना लिखें। और यहाँ पे आपको चूंकि अब सॉल्व करना है हम लोगों को, देखिए जब आप रेट लॉ लिख रहे थे, रेट इक्वेशन लिख रहे थे तो उसका महत्व था कि zero order reaction, first order reaction, लेकिन अब सॉल्व करना है हमें। तो ये आपने समझ लिया कि ये जीरो पावर था इसलिए ये दोनों वन हो गया और ये आपका x by zero point one हो गया। इसलिए आप क्या कर सकते हैं, x बराबर कितना, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा आपके पास two equals to two into zero point one बराबर कितना जीरो पॉइंट टू एम बोलें या मोल पर लीटर बोलें। अभी जस्ट मैंने आपको समझाया है तो आप इसको लिख सकते हैं कितना zero point two mole per litre. तो यहाँ पे मेरा वैल्यू कितना आया जीरो पॉइंट टू, समझ गए आप। ये हमने बना लिया, तो ये मेरा काम हो गया। अब ये काम बाकी है और एक ये काम बाकी है, तो चलिए इसको भी बना लेते हैं फटाक से। आप, आप भी खुद से भी बना सकते हैं, लेकिन देख लीजिए ये आपने ये पता कर लिया। अब यहाँ पे पता करने के लिए इसको मान लेंगे कि मान लीजिए कि ये आर वन है, ठीक है, लेट। तो आप क्या करेंगे, अब लिखेंगे नाउ. देखिए इसको सीखना कैसे है, जैसे कैसे बनाएंगे, जिसमें जो इन्फॉर्मेशन, मान लीजिए अब ये दोनों को कंपेयर करेंगे तो इसमें क्या है, ए और बी का कॉन्सेंट्रेशन फुल दे रखा है और एक ये पता है, तो ये पता नहीं हो जाएगा। सॉल्व करने का तरीका ये होता है ना कि सारा पता है, कोई एक नहीं पता है तो वो हम लोग पता कर पाते हैं। तो इसलिए हम लोग लिखेंगे now consider, consider experiment, experiment second and third, experiment second and third. आप देखिए दोनों एक्सपेरिमेंट को ध्यान से जब आप लिखेंगे तो सेकंड के लिए क्या लिखेंगे, आर बराबर, आर बराबर नहीं, आर का वैल्यू पता है तो इसको हटाओ यहाँ से, zero point four into ten to the power minus two equals to K, zero point two आपने पता किया है, अभी जस्ट पता किया है आपने, और जीरो पॉइंट टू के पावर जीरो, ठीक है, है ना। और यहाँ दूसरा जो होगा ये आप कर लेंगे क्या, थर्ड तक मान चुके हैं आप फोर और इसको फाइव मान लेंगे हम लोग। देखिए के zero point four power one, zero point four power zero, ये हमारा फाइव। तो ये क्यों किया मैंने, क्योंकि ये इसका, इस एक्सपेरिमेंट का, एक्सपेरिमेंट थर्ड का आर नहीं पता है हमें, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट थर्ड का आर नहीं पता है इसलिए इसे आर वन मान लेंगे और इस तरीके से लिखेंगे। अब आप क्या करेंगे, देखिए अब आप क्या कीजिए, डिवाइड कीजिए किसको, फाइव को फोर से डिवाइड कीजिएगा, किसको, फाइव से फोर को, ठीक है। तो इस तरीके से लिखेंगे डिवाइड करके, ठीक है। उसके बाद आप इसको सॉल्व करेंगे, के से के को कैंसिल कर दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे ये किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर हो जाएगा। तो बचा आपका कितना, देखिए ये zero point four divided by zero point two, आप इसको वन बना दें, ये ये कैंसिल हो गया, टू टू जा फोर हो गया, इसलिए आर बरा आर वन बराबर कितना आ जाएगा आपका, देखिए ये यहाँ पे टू है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जाएगा, four point zero into ten to the power minus two into two, है ना, तो कितना हो गया eight point zero into ten to the power minus two, ठीक है। ये आपका आ गया। आप इसमें चाहेंगे तो यहाँ लिख सकते हैं मोलारिटी पर मिनट, ठीक है। तो ये यूनिट हो गया आपका, यहाँ से मैंने देख के लिखा है यूनिट को, ठीक है। यहाँ मोल पर लीटर है, मैंने आपको बार बार समझाया है, मोल पर लीटर, मोलारिटी पर लीटर, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही बात है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये मेरा एक पार्ट ये भी हो गया, मतलब आर वन भी हमारा पता हो गया। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अब लिख सकते हैं eight point zero into ten to the power minus two, आपने आर वन भी पता कर लिया। अब बारी है इसकी, अब इसको आपने पता करना है, तो ये तो आप पता कर सकते हैं ना, कोई दिक्कत आपको नहीं है इसको पता करने में।
तो देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे फर्स्ट और फोर्थ को, फर्स्ट एंड फोर को। क्यों क्यों करेंगे इसका, ये क्या क्या रीजन है करने का। तो देखिए यहाँ पे देखिए रेट ऑफ इनिशियल, ये जो रेट ऑफ चेंज है, ये इनिशियल रेट जो आपका है वो कितना दे रखा है, two point zero into ten to power minus two, यहाँ पे भी सेम है। यानी जो ये जो आप देख रहे हैं ये वाला पार्ट, ये दोनों सेम है, जिसके कारण आप इसमें कंपेयर कर सकते हैं इजीली। क्या है, 0.1 था कॉन्सेंट्रेशन बी का और 0.2 हो गया, यानी दो गुना हो गया, तो भी यहाँ पे क्या है आपका रेट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन में कोई फर्क नहीं है। रेट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन यानी rate of formation of product कहिए, है ना, यानी इनिशियल रेट जो दिया हुआ है आपका वो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा उसके ऊपर, वो 2.0 ही है, 2.0 यहाँ भी है, सेम है, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि ये जो आपका कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए भी होगा उसमें भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि रेट में कोई फर्क पड़ ही नहीं रहा है, रेट आपका सेम है, रेट पर ही डिपेंड करता है आपका कि किस तरीके से वेरी करेगा। तो यहाँ सेम है, तो उन्हीं बातों को मैंने यहाँ लिखा है कि now consider experiment first and four, since the rate remains same and concentration change of B doesn't affect the rate, so rate so concentration of A also remains the same, that is A concentration of A कितना हो जाएगा आपका 0.1 मोल पर लीटर, जितना फर्स्ट वाले में था उतना ही आपका यहाँ भी हो जाएगा, क्योंकि इस पे इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, इसके ऊपर इफेक्ट। यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन ये है हमारा क्या, the decomposition of hydrocarbon follows the equation, ये इक्वेशन फॉलो करता है, कैलकुलेट करना है ई ए, इन ये आपका एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे बनाएंगे, इसको कंपेयर करना है। तो सबसे पहले जो मैंने आपको सबसे शुरुआत में बोला था कि इस पेज पे जो भी मैंने लिखा है उसे लिख के रखिए, तो उसमें मैंने आपको एक लिख के दिया था फॉर्मूला क्या आपका, देखिए K equals to A frequency factor E to the power minus E A by R T, ये मैंने लिखा था और ये आपका दे रखा है क्वेश्चन का। तो 4.5 point five into ten to the power eleven per second E to the power minus twenty eight zero zero K by T, इतना दे रखा है। इसी दोनों को कंपेयर करना है और ये आपने निकालना है, ठीक है। तो आप करेंगे ऑन कंपेयरिंग, ऑन कंपेयर कंपैरिजन, ठीक है, क्या हो जाएगा देखिए आपका minus E A by R T equals to कितना आ जाएगा, minus two eight zero zero zero, क्योंकि इसी से काम है हमारा, के बाई टी, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, माइनस से माइनस सबसे पहले कैंसिल कर दीजिए, ई ए को यहीं रहने दीजिए, twenty eight thousand K by T into R T, तो टी से टी काट दीजिए, ठीक है। अब आपका यहाँ पे कितना आ गया, टू एट जीरो जीरो, देखिए आपका आर का जो वैल्यू होगा वो गैस कांस्टेंट है, इसलिए इसका वैल्यू होता है आपका। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए पर केल्विन एक केल्विन को कैंसिल कर देगा तो केल्विन का काम खत्म हो गया आपका। तो twenty eight thousand into eight point three one four joule per mole, activation energy है, एनर्जी है उसका यूनिट जूल पर मोल में जाएगा आपका। तो ई ए बराबर इतना हो गया। अब आपका काम क्या है कि आप इसको इसको मल्टीप्लाई करें, तो देखिए eight point three one four को मैं मल्टीप्लाई कर लेती हूँ ट्वेंटी एट से, तो देखिएगा क्या होगा, आठ चौक बत्तीस, हाथ में तीन है आपके, आठ और तीन, आठ तीन ग्यारह, हाथ में एक, आठ तेईस चौबीस, एक पच्चीस के पाँच, हाथ में दो, अठी अठी चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, ठीक है। फिर दो से कीजिएगा, चार दूनी आठ, दो एक कम दो, तीन दूनी छः, आठ दूनी सोलह, इतना आपने कर लिया। Two eight one nine five two seven six six, twelve hand में one six six twelve one thirteen और वन वन टू, इतना आ गया। अब आप देखिए इसमें तीन जीरो था ना, तो इसको तीन जीरो पीछे से बैठा दीजिए, ठीक है, बैठ गया। अब इसमें तीन अंक के बाद डिसमिल बैठाना है, तो वन टू थ्री के बाद यहाँ डिसमिल बैठा दीजिए, आपका आ गया twenty three twenty seven ninety two joule per mole. तो ये हो गया आपका आंसर, क्या एक्टिवेशन एनर्जी आपका यही आया, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बन गया। आर्हेनियस इक्वेशन पर ही है। तो देखिए the rate of reaction quadruples when temperature changes from 293 kelvin to 313 kelvin. Calculate the energy of activation of the reaction assuming that it does not change with temperature, ठीक है। यानी एक्टिवेशन एनर्जी ही आपको यहाँ भी कैलकुलेट करना है, लेकिन थोड़ा सा इसमें फॉर्मूला सेकंड वाला लगेगा क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर चेंज दिखा रहा है कि 293 से 313 केल्विन हो रहा है, तो यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन क्वाड्रपल्स हो जा रहा है, यानी चार गुना हो जा रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग बनाएंगे, चूंकि रेट ऑफ रिएक्शन पहले के रहा होगा, बाद में फोर के हो गया होगा, तो यानी यानी दो कंपैरिजन है यहाँ पे, दो कंपेयर करके देखना कि पहले इनिशियली क्या था और बाद में कंडीशन बदला तो क्या हो गया, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं। तीन केल्विन, उसके बाद मान लीजिए कि के वन जो है वो के के बराबर है और के टू जो है वो फोर के के बराबर है, जो मैंने आपको समझाया है वही लिखा है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी वॉट है आपका, यही निकालना है। तो आप जो फॉर्मूला पीछे जाके देखेंगे, ये मैं दिखा देती हूँ आपको क्योंकि मेरे पास है वो फॉर्मूला अभी। तो यहाँ देखिए ये फॉर्मूला लगाएंगे, ये वाला, ठीक है, ये फॉर्मूला पे आप बनाएंगे, ठीक है। तो लिख लेते हैं log K two by K one equals to E A by two point three zero three R अब इसको सॉल्व करके लिख दीजिए T two minus T one by T one into T two, ठीक है, ये हो गया आपका। अब आप इसमें वैल्यू पुट करेंगे, पहले तो यहाँ देखिए लॉग लिखिए और के टू के जगह लिखिएगा फोर के और नीचे के, तो के के कैंसिल हो जाएगा और आपका ई ए यहाँ है two point three zero three, R का वैल्यू बाद में लिखेंगे, अभी रहने दो, ठीक है। अब यहाँ टी टू आपका कितना है, three hundred thirteen minus two ninety three divided by three hundred thirteen into into two ninety three, इतना आपने लिख लिया। डेटा लिखते समय बहुत ध्यान रखा कीजिए क्योंकि उसी में गड़बड़ी हो जाती है। अब यहाँ लिखेंगे लॉग फोर, तो लॉग फोर का वैल्यू निकालने के लिए इसको लॉग टू के पावर टू कर दीजिए। उसके बाद E A two point three zero three R, यहाँ आप जब माइनस करेंगे तो थ्री में से थ्री गया जीरो और इलेवन में से नाइन जाएगा टू और टू, यही ट्वेंटी बचेगा और ये थ्री, अभी इसको मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, करेंगे बाद में, ठीक है, ऐसा हो गया, ठीक है ना। अब आप क्या करेंगे, इसको इधर ले आइए, तो देखिए टू लॉग टू, ये फॉर्मूला है, ये मैथमेटिक्स का फॉर्मूला है, इतना आ गया E A by two point three zero three into twenty by three into thirteen three thirteen two ninety three. अब आप क्या करेंगे, इस लॉग टू का वैल्यू आपको पता होता है, याद रखते हैं आप, जीरो पॉइंट थ्री जीरो वन इतना आप रखते हैं याद। उसके बाद ई ए, अब इसको कुछ नहीं है, अब आप यहाँ पे देखना चाहें देखें, अदरवाइज खुद से सॉल्व करें, यही बनाने का तरीका है, सॉल्व आप स्वयं भी कर सकते हैं। टू नाइन्टी थ्री, ठीक है, तो इसलिए ई ए बराबर अब आप कर लें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन टू, चलिए लिखते हैं ऐसे ही, zero point three zero one into two point three zero three into three thirteen into two ninety three divided by twenty, हो गया, यही ना रहेगा, ये यहाँ है, ये क्रॉस होके चला गया, ये ट्वेंटी। अब आपको कुछ नहीं, मेहनत है, इसको तो टू से काटिए टेन हो जाएगा, उसके बाद इस टेन को ऊपर लेके चले जाएंगे, बाकी तो जो सॉल्व करना है वो करना ही पड़ेगा अपने को, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या कीजिएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा, सबको एक दूसरे से मल्टीप्लाई कीजिएगा, टेन से डिवाइड कीजिएगा, आंसर आ जाएगा। और जो आंसर आएगा जल्दी से बता दीजिएगा ताकि मैं उस उस आंसर को पिन कर दूंगी, दूसरे बच्चों की हेल्प हो जाएगी, क्योंकि अब इतना गुना अभी मैं नहीं करूंगी, आप लोग खुद से कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिखाया है आपको। तो जो भी आएगा वो जूल पर मोल या किलो जूल पर मोल में आप आंसर बता देंगे, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो फटाफट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। तो देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है, इसलिए बहुत इजी क्वेश्चन है, मन खुश हो जाएगा आपका बना के। देखिए calculate the half of half life of first order reaction from their rate constant given below. तो अभी जो मैंने आपको ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मतलब क्वेश्चन नंबर मैंने दिया नहीं है सभी को, इसलिए मैं लिख नहीं पा रही हूँ कि कौन सा क्वेश्चन नंबर हुआ। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपका, है ना। तो क्या करेंगे हम, टी हाफ इक्वल्स टू, मैंने आपको बताया था formula zero point six nine three by rate constant होता है ऐसा। तो यहाँ पे क्या किया है, आपसे पूछ क्या रहा है, calculate the half life, rate constant आपका दे रखा है गिवन बिलो। तो आप कुछ नहीं करना है, आपको जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री मतलब कुछ करना है, सॉल्व तो करना पड़ेगा ना, ठीक है, इतना पर सेकेंड। हाँ, अब आप बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, सॉल्व कीजिए इसे। तो सबसे पहला काम कीजिए कि क्या कीजिए, टू से इसको डिवाइड कीजिएगा तो आपका समथिंग कितने में आ जाएगा। देखिए two divided by point six nine three है आपका, तो पॉइंट यहाँ भी आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स कट गया, ये नाइन आ गया, टू फोर जा एट आप कर देंगे, वन हो गया, ये थ्री, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन, डिसमिल के कारण यहाँ टू फाइव जा टेन, तो आपका आ गया डिसमिल थ्री फोर सिक्स फाइव। ये जो आपका नीचे हंड्रेड तो बच ही गया ना, क्योंकि मैंने टू से काटा, टू हंड्रेड से नहीं काटा है, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, इस डिसमिल को हटा दीजिए, तो हो गया one two three four, one two three four, ठीक है। टोटल मेरे पास कितना आ गया, थ्री फोर, आपको दिख रहा है, थ्री फोर सिक्स फाइव। अब टोटल कितना है आपका, तीन चार दो छः, तो ten to the power minus six second, per second ऊपर आएगा तो सेकेंड हो जाएगा। इतना टी हाफ आपका आ गया, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। सॉल्व करने का यही तरीका है, सॉल्व करने के लिए आप कैसे भी सॉल्व कीजिए, आंसर आपको सही सही लाके बता देना है। अब इतना आप चाहें इतना छोड़ दें, इतना भी आपका सही है। अगर आप चाहते हैं कि डिसमिल में लाना है तो डिसमिल में भी आप इसको बता सकते हैं, ठीक है। जैसे ही इसको डिसमिल में कन्वर्ट करने की बात होगी तो थ्री पॉइंट फोर सिक्स फाइव करेंगे तो into ten to the power minus three second हो जाएगा। यहाँ पे तीन से बढ़िएगा तो यहाँ तीन घटा दीजिए, तो ये आपका तरीका है, आप जैसे करें सॉल्व करना आना चाहिए। उसी तरह से फोर ईयर्स वाला है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका फर्स्ट कंप्लीट किया मैंने, फर्स्ट। अब सेकंड देखिए, सेकंड में मेहनत कम लगेगा। T half equals to zero point six nine three four years है ना, हाँ फोर पर ईयर्स, तो पर ईयर्स तो समझ ही गए कि ईयर में हो जाएगा पर ईयर्स, ठीक है। हम्म, तो अब इसको डिवाइड कीजिए, अब अपने से खुद से फोर से इसको डिवाइड कीजिए, तो फोर से डिवाइड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, डिसमिल फोर वन जा फोर है ना, और सिक्स में से फोर गया टू, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट हो गया, तो थ्री थर्टीन हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, फिर फोर टू जा एट, इसी तरह से जाएगा आपका। तो zero point one seven three per year था, अब ये ईयर में कन्वर्ट हो जाएगा। हो गया इतना सा आपका, कोई मेहनत है, आप इसको बना सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने जितने भी आपको सात आठ क्वेश्चंस बताए हैं, आपको खुद देख के लगेगा ये सारे कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन थे, इसलिए थोड़ी सी वीडियो लंबी हो गई। कोई दिक्कत नहीं है, आप एक एक करके देखिए, जरूरी नहीं है कि एक ही दिन में पूरा क्वेश्चन देख लीजिए। दो क्वेश्चन एक बार में देखिए, दो क्वेश्चन एक बार में देखिए, दो क्वेश्चन एक बार में देखिए, इस तरीके से छोटे छोटे पार्ट में देखेंगे, आपका भी काम हो जाएगा, भला हो जाएगा। और चलिए, मुझे बताने में इतना वक्त लग ही जाता है, मैं कितना भी कोशिश कर कॉन्सेप्ट के साथ बनाए हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको कहीं कोई प्रॉब्लम आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त नहीं आएगी। और ये सारे क्वेश्चंस आपने कर लिए तो आपको chemical kinetics के क्वेश्चन से डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, एकदम आराम से आप कर पाएंगे। तो ऐसे ही क्वेश्चंस के वीडियोज आएंगे, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री सॉल्यूशन और भी सारे चैप्टर्स के, तो बस जुड़े रहिए साथ में, सब्सक्राइब करके चैनल को विथ बेल आइकन, ताकि ऐसे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिले। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।